हेलो दोस्तों, मैं Rupashree और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अभी के वीडियो में हम लोग देखेंगे खरवार जनजाति के बारे में। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दे और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। खरवार जनजाति एक लड़ाकू जनजाति है जो स्वयं को अठारह हजारी या सूर्यवंशी मानते हैं। खरवार राज्य के गढ़वा, पलामू, लातेहार, लोहरदगा, हजारीबाग, चतरा और रांची जिलों में पाई जाती है। इस जनजाति की आर्थिक स्थिति कृषि एवं श्रम पर आधारित होती है, जबकि विभिन्न खरवार मजदूरी या बांस की टोकरी या अन्य सामान बनाकर अपना जीवन यापन करते थे, लेकिन वर्तमान में भी ये कृषि और अन्य काम करते हैं और ये कृषि काम के लिए परंपरागत औजारों का इस्तेमाल करते हैं। खरवारों के मध्य में गोत्र व्यवस्था का कड़ाई से पालन किया जाता है। समान गोत्र में विवाह की मनाही होती है और विवाह के दौरान दहेज में 25 से इक्यावन रुपया तथा भोजन सामग्री और एक बकरी प्रदान किया जाता है। इस जनजाति का धार्मिक जीवन जनजातीय तथा हिंदू संस्कारों पर निर्भर होता है। पूजा पाठ जैसे अनुष्ठान को संपन्न करने वाला को इसमें बैगा कहा जाता है और बैगा को ब्राह्मण पुरोहित की भांति ही मान्यता प्राप्त होता है। इनके सर्वोच्च देवता सिंहबोंगा है। इसके अतिरिक्त ये ग्राम बोंगा, भगवती, लक्ष्मी, दीवार बोंगा आदि की भी पूजा करते हैं। विवाह, जन्म और मृत्यु के अवसर पर इन सभी देवताओं का पूजा करते हैं। भूत प्रेतों में भी इनकी धार्मिक आस्था होती है। इनके द्वारा मनाया जाने वाला प्रमुख त्योहार है सरहुल, नवाखानी, दशहरा, सोहराई और जितिया। खरवार की अपनी परंपरागत जातीय पंचायत होती है, जिसमें खरवार समाज के ही वरिष्ठ व्यक्ति इसके सदस्य होते हैं। पंचायत द्वारा अंतर्जातीय विवाह, विवाह पूर्व यौन संबंध, डायन प्रथा, तलाक तथा संपत्ति विवाद आदि मामले का निपटारा भी इन्हीं के द्वारा किया जाता है। खेरवार जनजाति से प्रतियोगिता परीक्षा में जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है वो है, कौन सी जनजाति अपने आप को सूर्यवंशी मानती है? और एक क्वेश्चन है, खेरवार के धार्मिक प्रधान कौन होता है? तो इस टाइप का क्वेश्चन जो है वो खरवार जनजाति में पूछा जाता है प्रतियोगिता परीक्षा के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। Thank you.